ठीक है, ये हो गया संतान। अब जाते हैं रोग निवारण। रोग निवारण में किसी हम सीरियस रोग पे नहीं जाते हैं, हल्के फुल्के जो रेगुलर रोग है, बीमारी जैसे चर्म रोग हो गया, किसी को मिर्गी हो रहा है, फेफड़े से संबंधित रोग हो रहा है, उनके लिए छोटे बहुत छोटा छोटा उपाय करेंगे। जिन लोगों को हृदय रोग या हार्ट डिजीज होने का इंडिकेशन दिखता है, आप लोग मेडिसिन जरूर लेना, मेडिसिन के साथ साथ ये वाला उपाय भी कर सकते हैं। <coughs> जिन लोगों को हृदय रोग है, ऑलरेडी दवाइयां ले रहे हैं, वो लोग हर रोज श्री आदित्य हृदय स्तोत्रम, श्री आदित्य हृदय स्तोत्रम का पाठ जरूर सुने। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ हार्ट नहीं, आपकी आंखें भी इससे अच्छी होती हैं, चक्षु यानी आंखें। आदित्य हृदय स्तोत्रम का पाठ एक दिन में एक बार जरूर सुने, इससे बहुत ज्यादा फायदा मिलता है। गायत्री मंत्र से भी बहुत जल्दी हृदय रोग और न, वो आंखों से संबंधित बीमारियां बहुत हद तक ठीक होती हैं। एक बहुत सुंदर सा दान है। दान क्या है, मतलब वो संडे संडे आपको हर रविवार को करना है। रविवार के दिन किसी भी गाय को, अगर गा, लाल गाय मिले तो बहुत अच्छी, बहुत अच्छी बात है। अगर गा, लाल गाय नहीं मिलती है तो किसी भी गाय को, सफेद गाय, काली गाय, जैसी भी गाय मिले, या आपके घर के आसपास अगर गौशाला है तो गौशाला में ही अपने साथ में गुड़ लेके जाएं। कैसे गुड़ लेके जाएंगे, कितना लेके जाएंगे वो बताता हूँ। सब लोग अपनी अपनी कुंडली में देख लेना कि शनि, सॉरी सूर्य कौन से घर में बैठा हुआ है, ठीक है, लगन से कितने नंबर में घर में बैठा हुआ है।
अगर लगन में बैठा हुआ है तो एक किलो या एक सौ ग्राम, ठीक है। अगर दूसरे घर में बैठा है तो दो किलो या दो सौ ग्राम। इतनी ही मात्रा में आपको गुड़ जो है गाय को खिलानी है। अगर बहुत सारी गायें हैं तो आप दूसरे घर में, जैसे लग्न से दूसरे घर में सूर्य विराजमान है और वो प्रॉब्लम दे रहा है आपको, हृदय रोग दे रहा है, तो आप दो किलो गुड़ लेकर तीन चार गायों को खिला दें। और इसी तरह किसी का बारहवें घर में सूर्य बैठ गया है और उसकी वजह से उसको हृदय रोग हो रहा है, ठीक है, तो उसको 1200 ग्राम यानी एक किलो 200 ग्राम दे सकते हैं, या फिर सीधा 12 किलो गुड़ लेकर बहुत सारी गायों को थोड़ा थोड़ा सबको खिला दें। आप ये भी कर सकते हैं कि अपने ऊपर से वार के खिलाएं, बट एक्चुअली बहुत लोग इसको नहीं मानते, मैं भी नहीं मानता हूँ। गाय माता को हम सेवा के लिए करते हैं तो अपना कुछ भी देना थोड़ा सा गड़बड़ रहता है, लेकिन गाय माता के पास एक अच्छी बात ये होती है कि हमारे सारे रोगों को वो हर लेती है। इतनी क्षमता होती है एक एक गाय के अंदर कि हमारे बीमारियों को वो हर लेती है। तो <coughs> अगर छोटा बच्चा है, बारह साल से छोटा बच्चा है, उसके ऊपर से उतारा करके गाय को खिला सकते हैं, ठीक है। बारह साल से ऊपर वाले का उतारा नहीं करना है, वो सिर्फ खुद जाके गाय की सेवा कराए। सूर्य लगन से जितनी दूरी के जितने घर में बैठा हो उतना ही किलो गाय को गुड़ खिलाना है, हो जाएगा, इजी है।